हेलो फ्रेंड्स मैं हूं माइंग चाचरा और आपको दिखाने वाला हूं मैक्सिमा रॉख के फीचर तो सबसे पहले हमको उपन करेंगे मैक्सिमा सॉफ्वेर मैक्सिमा पे क्लिक करते ही आटोमेटिकली मैक्सिमा और फोटोशॉप दूनों उपन हो जाते हैं और यह तो उसको अन टॉप करना रहता है ताकि सॉफ्वेर मेश्चर स्क्रीन के टॉप पे रहे और इसके बाद हम जाते हैं पिच्चर टैप के अंदर एड फोल्डर करने के बाद मैं किसी भी पिच्चर फोल्डर में से कोई भी पिच्चर फोल्डर को चूज करूँगा तो आट लगाते हैं देकि सारे थम्निल्स मुझे यहां पर देखने लगए पर और इसके बाद मैं मल्टिबल फिच्चर फोल्डर एड़ कर सकता हूँ जितने मर्जी पिच्चर फोल्डर मैं इसमें एड़ कर सकता हूँ उसके बाद enhance color का tool है जिसमें हम color की enhancement करते हैं, भिर studio tools है जिसमें हम picture के tones add कर सकते हैं, different tones है हमारे पास यहां पर, lighting effects एक благодар MOD, vignet effects है जिसमें sketching effects, old picture effect, glow effect use कर सकते हैं, कुसी black and white picture को color बना सकते हैं, तो इसमें black and white color feature है, and इसके अंदर hair cutting का tool है, है लिए इसके इंदर आप किशी भी photo को जिसकी बैंग्रोंड भाइट हो Black हो यह अधर कलर हो उसको अगेय करके कोई भी बैंग्राउंड सब्सक्राइब कर सकते हैं अब एक्राउस पे जाकि एप अपनी बैंग्राउंड एड़ कर सकते हैं और software के साथ काफी से रहे templates आपको दिये जाते हैं और autosave है जिसके अंदर जो templates आप बनाते हैं वो save हो जाते हैं designs crafters है जहां पर mask, stroke, frame, background, clipart, text effects जिस सब कुछ आपको मिलते हैं आपको मास्क ग्लो आपको option मिलता है जिसमें आप design के अंदर काफी enhancement कर सकते हैं auto tools के अंदर आपको automatically white balance correction tool मिलता है जिसमें आप multiple photos, JPG photos folder select करके उसको सारी photos को correction कर सकते हैं साथ में PhDs choose कर सकते हैं, automatic options दे सकते हैं जिसे auto finish, auto level, auto color यह सारे features दे सकते हैं और back to back feature है इसके अंदर, next setting tab के अंदर हम size जाल सकते हैं, जिस size के अपने album बनानी है वो size यहाँ पर feed कर सकते हैं, उसके बाद image resize और original size का option दिया हुआ है हमने साथ में किसी भी format में अपने काम करना है, आप अपने design खुद import भी कर सकते हैं और जो software के सब crafters आते हैं, वो crafters directly import कर सकते हैं designs कहां पर save हो, auto save में दे सकते हैं, automatically आप इसमें JPG files बना सकते हैं, PSD बना सकते हैं, template save कर सकते हैं, mask save कर सकते हैं automatic album designing कर सकते हैं, किसी भी format को JPG में convert कर सकते हैं, water marking कर सकते हैं, presentation बना सकते हैं और काफी सारे features इसमें और भी हैं, जैसे कि आप tools के नदर जाके auto rotation यूज कर सकते हैं, shapes बना सकते हैं, किसी single photo को designs में डालना है, वो डाल सकते हैं, इसकी memories को fresh कर सकते हैं तो complete software जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, यह पूरा overview है software कर जिसमें सारे features आपको designing के लिए मिलते हैं, जिसमें designing, finishing, color, correction, hair cutting, सब कुछ आप कर सकते हैं तो यह है Maxima raw का overview, तो हम start करेंगे अब next part पर, thank you for watching Maxima overview